अस्लामलेकूम, अस्मा वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट से आपको कंप्यूटर अप्लिकेशन विच विचॉस इन वीडियो के लेक्चर्स प्राहम किये जा रहे हैं लेक्चर्से मुतलिक किसी भी किसम की मलूमात लेने के लिए हमसे राप्ता करें पॉन नमबर 0515780562 मुबाइल नमबर 03125122001 लेक्चर की विडियो शुरू करने से पहले मैं उन लोगों से मुखात्ते हूं जिनों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब में किया चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें आप तक लेटिस्ट अपडेट पूंच सकें शुक्रीए बिस्मिल्ला रह्मान ररहीम असलाम लेकून मैं हूँ अब्दुल्ला खालिद और आज हम कंप्यूटर कोर्स के सिल्सले की एक नई क्लास में मौजूद हैं आज की इस क्लास में हम माइक्रोसोफट वर्ड के उपर अपना काम जारी रखेंगे और आज हम करेक्टर फॉर्मेटिंग यानि हम अपने डाकुमेंट को फॉर्मेट और उसकी जिसको कहते हैं कि लवाजमात या उसकी इंग्रीडियन्ट्स कैसे पूरे कर सकते हैं आज हम यह सीखेंगे तो चलिए हम अपने वर्ड की फाइल कोई बनाते हैं और उसके साथ हम कुछ च्छेड़ा-चाड़ी आज करेंगे और बॉलिटिंग इसके इलावा बॉल्डिंग इटैलिंग और हम इस तरह की सारी चीजें आज सीखेंगे तो मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को उसको कर लेते हैं कैंसल बट एक्टिवेट प्रेस्पेस पार डॉके हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आ चुके हैं यहां अब हमें कुछ थोड़ा बहुत लिखना है जैसे फॉर एक्जेंपल मैं एक संटेंस यहां लिख लेता हूं क्या लिखते हैं क्या लिखते हैं कि हमने एक संटेंस जो है वो लिख लिया है अब हम इसके साथ हम इसको करते हैं कि हमने इसकी इसकी फॉर्मेटिंग कैसे करनी है अब सबसे पहले हम सीखेंगे कि हम किसी भी वर्ड को या किसी भी लाइन को बोल्ड करना चाहें तो हम कैसे कर सकते हैं जैसे कैपिटल एक लफ है हम इसको यहां पर सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस राइट अरो से सेलेक्टेड अब हम इसको बोल्ड करते हैं और बोल्ड करना के लिए हम कंट्रोल प्लस बी का इस्तमाल करेंगे bold on अब ये अगर इस word को देखा जाए तो ये इस वकत bolded है अब अगर हम इसी word को italic करना चाहें ये थोड़ा सा तिर्चा लिखा हुआ style होता है हम इसको control plus i से italic कर सकते हैं इसके इलावा अगर हम इसको underline करना चाहें control plus plus u से हम इसको underline करेंगे अगर हम इसको double underline करना चाहें यानि double underline हो जाए दो लाइने आएं इसके इसके तो हम control plus shift plus b का इस्तमाल control shift d इसने इसका function announce on off जैसे हम कर रहे थे वो नहीं किया लेकिन बाराल इसने अपना काम कर दिया है अब हम यह तो सीख चुके कि italic, bold, underline double underline हम कैसे कर सकते हैं अब हम चाहते हैं इसका size बढ़ाना इसका font size increase करना font size को increase करने के लिए हमें हमारे पास दो methods हैं बलके तीन हैं पहले दो methods हम commands के थूँआपलाई करेंगे control का button हमने प्रेस कर लिया right arrow जो back slash से बिलकुल साथ होती है उसको एक दुबाते हैं control को आप keep holding करेंगे उसको press करके रखें और right arrow को press करते जाते हैं जाएं तेखें इसका size इस वकत बढ़ रहा है अगर हम इसको इसी तरह एक एक point करके इसको decrease करना चाहें यानि size को कम करना चाहें तो right bracket के बिलकुल left side पे left bracket है control को press करें दुबा के रखें और left bracket एक एक point दुबाते जाएं twenty, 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 seven, twenty, six, twenty, five, twenty, four, twenty, four, twenty, three, twenty, two, twenty, one, twenty, four, ninety, eighty, seven, six, five, four, thirty, twelve point ओके मैं इसको 12 points के ओपर ले आया हूँ अब अगर हम इसी word का size दो-दो points करके बढ़ाना चाहें जैसे हमने अभी single single point इसका size increase किया है अब अगर हम इसका size double करना चाहें दो-points increase करें यानि बारा, तेरा, चोदा ना हो अब मैं करता हूँ control plus shift plus full stroke का use करेंगे दो-पॉइंट उपर गए पहले अगर right bracket से करते तो एक point जाता देखें एक लफस का of part हमने अगर अगर इसी font को हम टू-टू-पॉइंट्स डिक्रीज करना चाहें, यानि कम करना चाहें तो हमें Ctrl Plus Shift Plus कॉमा का इस्तिमाल करना है अब मैंने Ctrl Plus Shift Plus को होल्ड कर लिया है कॉमा के बटन को प्रेस करना शुरू करते है एक चीज़ याद रखेगा जैसे ही Fonts Size आपका 100 प्लस होता है फिर Increasing और Decreasing अपनी मर्जी से करेगा 70 पॉइंट है मैं यहां पर Ctrl और Left Arrow को एक दफाँ प्रेस करता हूँ यहां यह एक एक पॉइंट नीचे आएगा लेकिन अगर हम इसको Ctrl Plus Shift Plus कॉमा से करें तो फिर यह क्या करेगा कि आपके आप 100 में जब चले जाएंगे तो यह 10 10 पॉइंट नीचे आएगा देखते हैं कहां तक यह 10 पॉइंट को नीचे लावता है यह ओके वन हंडर पे आगया अब फिर Ctrl Plus Shift Plus कॉमा यूज देखें 72 पे जैसे ही आएगा फिर यह हमारा अब देखें कि यह 22 पॉइंट नीचे आ रहा है जब यह ज्यादा पॉइंट पे आप इसको ले जाएंगे तो फिर यह अपने मर्जी से 10 भी कम ज्यादा कर सकता है इससे ज्यादा भी उपर यह हम इसको 12 पॉइंट पे वापिस ले आए हैं इसी तरह हम किसी भी लिखे हुई चीज का साइज इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं अब अगर हमने अपने लिखे हुए को का फॉट स्टाइल चेंज करना है तो उसके लिए हमें क्या करना है कंट्रोल प्लस डी का इस्तमाल करना है डी फोड़क हम इसको कोई भी कॉंटेंट किसी तरीके से भी बना सकते हैं ये अरैबिक स्टाइल में अरियल और ये पिछे स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा कि इसका स्टाइल चेंज हो रहा है ठीक हम इसको फिल्हाल वापिस हम इसको फिल्हाल एरियल पर एंटर कर देते हैं बलके नहीं करते हैं इसको हम यहां पर टैब से मजीद इसकी सेटिंग्स देख लेते हैं और एक दफा ही फिर हम इसको ओके करें ठीक है हम रखके टैब करते है ठीक है बोल्ड इटालिक अच्छा इसमें हाथ लगने की वज़ा से यह कहीं आगे भागा रहे हमने कंट्रूल डी तबारा करके अच्छा स्पेसिंग हम इसकी कम ज्यादा कर सकते हैं एक्स्पैंडेड एक्स्पैंडेड इसको फिल्हाल नॉर्मल पर ही रहने देते हैं ओके यह हमारा इसमें भी स्पेसिंग का काम है राइट लेफ्ट पे कितनी स्पेसिंग यह छोड़ेगा हम टैप करें पॉजिशन काम बॉल्ब पॉजिशन नॉर्मल पॉजिशन पैड़ पॉजिशन पॉजिशन अप पॉजिशन अप लिग अच्रस नॉर्बर स्पेसिंग अब इस वर्ड को सेलेक्ट करते हैं और इसके पर Control Plus ठीक है जी 100% ठीक है जी 100% पॉसिशिन का ताप पॉसिशिए थाप पॉसिशिए थाप पोईंट सब्सिट आप अब एड़िक अब डिक अचर्ट आप ठीक है खीक है तो क्ट्रॉल टाप सब्सक्राइब के अंदर आपके अंदर आपके अब हमारे पास फांट स्टाइल आ गया रेगुलर है इटैलिक कर सकते हैं बोल्ड हम इसको चलें हम बोल्ड इटैलिक पे इसको रखते हैं और टैप का बटन प्रेस करते हैं यहां से भी हम साइज को बढ़ा सकते हैं डाउन एरो से यह साइज इंक्रीज होगा चलें 72 पे लिए टैप यहां से हम कोई कलर लेके इसको कलर इसका चेंज कर सकते हैं डाउन एरो प्रेस किया मैंने ओके मैंने रेड के उपर इसको रखती है रेड पे एंटर टैप करके अब अब हमारे पास अंडर लाइं स्टाइल की एक ओप्शन आई है कांबो बाक्स इस पे हम डाउन एरो बड़ते हैं वर्ड्स ओनली सिंगल डबल टिक डाटेड अवी हम इस पे इसको रखतेते हैं और टैप करते हैं चलें अंडर लाइन कलर आप आटोमेटिक पे रहने दें वरना आप इसको भी अपने मर्जी से चेंज कर सकते हैं एफेक्ट्स हैं इसमें वो भी हम कुछ लगा सकते हैं इस अच्छा ये इफेक्ट्स हैं हमारे पास जो भी हम लगाएं उस पे हमें स्पेस करना है चेक किया हम मैंने भी एक को चेक कर दिया है अब हम टैप टैप ओके करेंगे इसको अब हम इसको ओके पे क्लिक कर देते हैं और हमने जो कुछ उसके साथ काम किया था वो सारा काम यहां पे हो चुका कलर भी चेंज हुआ उसका स्टाइल भी हम चेंज कर चुके इस तरह हम करेक्टर कॉर्मेटिंग जो है वो अपने टैक्स्ट के साथ कर सकते हैं यह थी आज की हमारी क्लास इंशाला नेक्स क्लास में आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए अब्दिल्ला खालिद को इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिस क्लास